पंद्रह अगस्त दो हज़ार इक्कीस की सुबह जब हम और आप आज़ादी का जश्न मना रहे थे, तब अफ़ग़ानिस्तान की राजधानी काबुल में तालिबान के लड़ाके अफगान नागरिकों की आज़ादी पर कब्जा पक्का कर रहे थे। हालांकि ये एकाएक शुरू नहीं हुआ, बल्कि पिछले तीन महीनों से जारी है। इस लड़ाई में कंधार, हेरात, कुंडूज, जलालाबाद, बल्ख समेत अफ़ग़ानिस्तान के बाकी हिस्से एक एक कर तालिबान के कब्जे में आते चले जा रहे थे और पूरी दुनिया मौन होकर देख रही थी। हर बड़े देश के मीडिया चैनल्स में सिर्फ एक खबर की तरह ये खबर चल रही थी। पर अब जब अफ़ग़ानिस्तान पूरी तरह से तालिबान के हाथों में चला गया, हर तरफ बस अफ़ग़ानिस्तान की बेबसी दिख रही है। इन तस्वीरों में आप साफ देख रहे हैं लोग कितने डरे हुए हैं। दरअसल राजधानी काबुल में इतनी जल्दी हलचल मचने वाली है, इसका अंदाजा शायद ही किसी को था। तालिबान के लोगों ने अचानक काबुल को घेर डाला और अफगान सरकार और सेना बिना मुकाबला किए सरेंडर करती दिखी। इस बीच अमेरिकी डिप्लोमेट्स को आनन फानन में काबुल से ले जाते हेलीकॉप्टर की तस्वीरें भी पूरी दुनिया ने देखी। मशीन गनों, रॉकेट लॉन्चर से लैस तालिबान के लड़ाके काबुल शहर को घेरते चले गए। बगराम एयरबेस, बगराम जेल पर तालिबान ने कब्जा जमा लिया। काबुल शहर के एंट्री गेट और आसपास के कई अहम इमारतों को एक एक कर तालिबान लड़ाके कब्जाते चले गए और शाम होते होते अफगान राष्ट्रपति अशरफ गनी के देश छोड़ने की खबर भी सामने आ गई। इसके बाद तालिबान के प्रवक्ता ने ऐलान कर दिया कि हमारे लड़ाके शहर में घुसकर कानून व्यवस्था और पुलिस चौकियों को संभालने जा रहे हैं। तालिबान ने हालांकि सेना और आम नागरिकों को सुरक्षा का भरोसा दिलाया कि किसी से बदला नहीं लिया जाएगा, लेकिन काबुल शहर से बाहर भागने वालों की लाइन लग गई है। शहर से बाहर जाने वाली गाड़ियों पर भारी ट्रैफिक जाम दिखा। लोग तालिबान के शासन में रहने की बजाय शहर छोड़कर भागते हुए दिखे। लोग इसलिए डरे हुए हैं क्योंकि बीस साल पहले तालिबान के बर्बर और मध्ययुगीन शासन को लोग देख चुके हैं। जी हां, दरअसल इतिहास भी गवाह है कि जितना दर्द इस मुल्क ने देखा है किसी ने नहीं देखा। कभी रूस के समर्थन से चल रहे जहीर शाह के शासन में आधुनिकता की ओर बढ़ रहा अफ़ग़ानिस्तान उन्नीस सौ नब्बे के दशक में तालिबान के मध्ययुगीन शासन को भी देख चुका है। इसके बाद नौ ग्यारह के हमले के बाद अमेरिकी और नाटो देशों की सेनाओं ने तालिबान के शासन से मुक्ति दिलाई। तो बीस साल में अपने पैरों पर खड़ा होना मुल्क सीख रहा था कि तालिबान ने फिर से उठा लिया। अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में अमेरिका ने ऐलान किया कि सितंबर तक उसके सैनिक लौट जाएंगे। इसके बाद तालिबान ने हमला तेज किया और आज नतीजा सबके सामने है। आखिर कौन है ये तालिबान?
दरअसल तालिबान कट्टर धार्मिक विचारों से प्रेरित कबायली लड़ाकों का संगठन है। इसके ज्यादातर लड़ाके और कमांडर पाकिस्तान अफ़ग़ानिस्तान के सीमा इलाकों में स्थित कट्टर धार्मिक संगठनों में पढ़े लोग, मौलवी, कबायली गुटों के चीफ हैं और इनका एक ही मकसद है कि पश्चिमी देशों का शासन से प्रभाव खत्म करना और देश में इस्लामी शरिया कानून की स्थापना करना। इसके नेता पहले मुल्ला उमर था और फिर दो हज़ार सोलह में मुल्ला मुख्तर मंसूर की अमेरिकी ड्रोन हमले में मौत के बाद से मौलवी हिब्तुल्ला अखुनज़ादा तालिबान का चीफ है। ये तालिबान के राजनीतिक, धार्मिक और सैन्य मामलों में सुप्रीम कमांडर है। हालांकि तालिबान को खड़ा करने के पीछे सऊदी अरब से आ रही आर्थिक मदद को जिम्मेदार माना गया था। शुरुआती तौर पर तालिबान ने ऐलान किया कि इस्लामी इलाकों से विदेश शासन खत्म करना है, वहां शरिया कानून और इस्लामी राज स्थापित करना उनका मकसद है। शुरू शुरू में सामंतों के अत्याचार, अधिकारियों के करप्शन से अजीज जनता ने तालिबान में मसीहा देखा और कई इलाकों में कबायली लोगों ने इनका स्वागत किया, लेकिन बाद में कट्टरता ने तालिबान की ये लोकप्रियता भी खत्म कर दी। लेकिन तब तक तालिबान इतना पावरफुल हो चुका था कि उससे निजात पाने की लोगों की उम्मीद खत्म हो गई। वहीं अफ़ग़ानिस्तान में रूसी प्रभाव खत्म करने के लिए तालिबान के पीछे अमेरिकी समर्थन माना गया, लेकिन नौ ग्यारह के हमले ने अमेरिका को कट्टर विचारधारा की आंच महसूस कराई और वो खुद इसके खिलाफ जंग में उतर गया। लेकिन काबुल, कंधार जैसे बड़े शहरों के बाद पहाड़ी और कबायली इलाकों से तालिबान को खत्म करने में अमेरिकी और मित्र देशों की सेनाओं को पिछले बीस साल में भी सफलता नहीं मिली। खासकर पाकिस्तान से सटे इलाकों में तालिबान को पाकिस्तानी समर्थन ने जिंदा रखा। आज अमेरिकी सैनिकों की वापसी के साथ तालिबान ने फिर सिर उठा लिया और तेजी से पूरे अफ़ग़ानिस्तान पर कब्जा जमा लिया। काबुल हवाई अड्डे में भीड़ को काबू करने के लिए अमेरिकी सेना ने हवाई फायरिंग की। संयुक्त राज्य अमेरिका ने कहा है कि वो अपने नागरिकों और सहयोगियों से अफ़ग़ानिस्तान से सुरक्षित प्रस्थान सुनिश्चित करने के लिए काबुल हवाई अड्डे पर अपने छह हज़ार सैनिकों को तैनात करेगा, जिसे अब अचानक तालिबान ने अपने कब्जे में ले लिया है। इसके साथ ही दिल्ली से काबुल जाने वाली एयर India की फ्लाइट अब रात साढ़े आठ बजे के बजाय साढ़े बारह बजे उड़ान भरेगी। वहीं सरकार ने एयर India से कहा है कि वो काबुल से आपातकालीन निकासी के लिए दो विमानों को स्टैंड बाय पर रखें। एयर India ने काबुल से नई दिल्ली के लिए आपातकालीन संचालन के लिए एक दल तैयार किया है। सरकारी सूत्रों ने इसकी जानकारी दी है। भारत की स्थिति काफी संवेदनशील है। बता दें कि भारत पिछले बीस साल में अरबों डॉलर अफ़ग़ानिस्तान के विकास में निवेश कर चुका है। स्कूल, अस्पताल, बिजली, गैस समेत कई बड़ी परियोजनाओं पर भारत ने काफी खर्च किया, लेकिन अब तालिबान शासन आने से ये सब खत्म हो चुका है।
अब सवाल एक ही है कि क्या तालिबान फिर बीस साल पुराना अपना बर्बर शासन दिखाएगा या फिर तालिबान शासन में फंसे लोगों की सुरक्षा के लिए अंतर्राष्ट्रीय समुदाय कोई कदम उठाएगा। इस खबर के साथ मैं थी आपके साथ पूजा मिश्रा। आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। शुक्रिया।